हेलो फ्रेंड, मैं RADHEY स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel NeevAcademy Official में। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और पढ़ाई को एक बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। दोस्त डीमोटिवेट मत होइएगा, क्योंकि ये मत ये सोच लीजिए कि हम आप बे, बेस्ट हैं और बेस्ट एक अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं। आप ये सब भावनाओं को अपने मन में रखिएगा कि हम बेस्ट हैं और बेस्ट जगह पढ़ रहे हैं, और चीज़ों को धीरे धीरे कंप्लीट करिएगा दोस्त। और जो है जब आप कभी डिमोटिवेट हो तो आप जो है जैसे आपको तैयार नहीं हो रहा है तो छोटे-छोटे खंडों में पढ़ेंगे तो आपको जो है तैयार हो जाएगा। और दोस्त टाइम तो देना ही पड़ता है आपको, हर सब्जेक्ट में आपको टाइम देना पड़ेगा। टाइम को बांट लीजिएगा, उसी उसी अकॉर्डिंग जो है अध्ययन करिएगा और टाइम को एक अच्छे तरीके से मैनेज करिएगा। तो आइए दोस्त, आज का टॉपिक क्या है, यहाँ से एक क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। क्या है, वाक्यांशों वा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहें या वाक्यांश वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहें। ये जो है एग्जाम में कोई भी एग्जाम हो जिसमें हिंदी रिलेटेड जो है क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। और दोस्त कॉपी लेके बैठिएगा, आप अगर लिखे होंगे तो देखिएगा कुछ आपको जो है नया जरूर सीखने को मिलेगा, उसे अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्त, तो आइए देखते हैं क्या है। आ, हिंदी में हिंदी में एक वाक्य, वाक्यांश अथवा अनेक शब्दों के लिए जो जो एक शब्द का प्रयोग होता है वह प्रायः किस किससे लिया गया है, वह संस्कृत से लिया जाता है। परिभाषा देखिए, अधिक से अधिक विचारों को, आ, को अभिव्यक्त, अधिक से अधिक विचारों को अभिव्यक्त करने वाले शब्दों को समानार्थक शब्द या भाव, भाव भाववाचक शब्द कहते हैं, समानार्थक शब्द या भाववाचक शब्द कहते हैं। क्लियर हुआ? आइए आगे बढ़ते हैं हम। अब देखिए यहाँ बरसात से संबंधित जो है हमने इसमें जो महत्वपूर्ण एग्जाम में आपके क्वेश्चन बनते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, वही जो है समाहित किया है। आप अभी देखिएगा, जैसे अधिक बहुत अधिक वर्षा का होना और बहुत कम वर्षा का होना और बरसात बिल्कुल ना होना, ये चारों तीनों दोस्त आप साथ में लिखिएगा आप, तो आपका तैयार हो जाएगा। बहुत बहुत अधिक वर्षा का होना अतिवृष्ट, बहुत कम वर्षा का होना अल्पवृष्ट, बरसात बिल्कुल ना हो उसे क्या कहा जाता है, अनावृष्ट। क्लियर हो गया। जयंती देखिएगा आप, जयंती यहाँ देखिए, जयंती जैसे रजत जयंती कब कितने वर्ष में होती है, स्वर्ण जयंती, हरित जयंती, तो पच्चीस, पचास, साठ। आप इसको जो है देख लीजिएगा इस तरीके से। आइए आगे बढ़ते हैं। भोजन से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट है, सूर्योदय के बाद का भोजन क्या कहते हैं, नाश्ता कहते हैं। सूर्यास्त के से पहले किया गया किया गया हल्का भोजन के क्या कहते हैं, अथऊ कहते हैं। रात का भोजन को क्या कहते हैं, ब्यालू या रात्र भोज कहते हैं। तो आप भोजन से संबंधित आपके क्वेश्चन बनेगा तो आप तीनों को साथ में रखिएगा। अब दिशा से संबंधित क्वेश्चन बनता है दोस्त, दिशा से संबंधित पूछा जाता है तो आप क्या बताएंगे? आप इसको जो है इस तरीके से आप देखेंगे और तो आपका जो है तैयार हो जाएगा। देखिए, उत्तर पूर्व की दिशा को क्या कहा जाता है? निशान, ईशान कहा जाता है। उत्तर पश्चिम दिशा को क्या कहा जाता है? वासान वातव्य कहा जा, वातव्य कहा जाता है। दक्षिण पश्चिम दिशा को क्या कहा जाता है? नैऋत्य कहा जाता है। और दक्षिण पूर्व दिशा को क्या कहा जाता है दोस्त? आग्नेय कहा जाता है। ठीक, इस तरीके से आप याद रख लीजिएगा इसको। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं। विभिन्न इच्छाएं से संबंधित जो क्वेश्चन क्वेश्चन बनता है उसको इसमें लिख लिया गया है। जैसे कि किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा को क्या कहते हैं? जो होता है एक शब्द क्या है? अभिच्छा। सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की इच्छा को ऐषणा। कार्य करने की इच्छा को क्या कहते हैं? चिकीर्णा कहते हैं। जानने की इच्छा को जिज्ञासा कहते हैं। जीतने या दमन करने की इच्छा को क्या कहते हैं? जिज्ञासा कहते हैं। किसी को मारने की इच्छा को क्या कहते हैं? जिज्ञासा कहते हैं। क्लियर हो गया। आगे देखते हैं भोजन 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 की इच्छा रखने वाला क्या, क्या कहते हैं? जिज्ञासा कहते हैं। जिंदा या जीवित रहने की इच्छा को क्या कहते हैं? के, के लिए एक शब्द है जिजीविषा। ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा ज्ञान पिपासा। तैर कर पार करने की इच्छा को तितीर्षा। खाने की इच्छा को क्या कहते हैं? बुभुच्छा। खाने की इच्छा को क्या कहते हैं? जो बुभुच्छा कहते हैं। ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा को क्या कहते हैं? ज्ञान पिपासा। यहाँ तक हो गया था। मानने की इच्छा को क्या कहते हैं? मुमुक्षा। आप याद रखेंगे। मोक्ष की इच्छा को क्या कहेंगे? मुमुच्छा। मुमूर्षा, मुमूर्षा मरने की इच्छा, मोक्ष की इच्छा मुमूर्छा। युद्ध की इच्छा के, के लिए क्या है? युच्छा। तो देख रहे हैं आप साथ में लिखेंगे दोस्त, तभी जो कंफ्यूजन होता है आपका क्लियर हो जाएगा डाउट। खाने इच्छा रखने वाला, इच्छा इच्छा रखने वाले को देखिए एक शब्द है, खाने की इच्छा रखने वाले को क्या कहा जाता है? बुभुक्षु कहा जाता है। मरने की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु मुमूर्ष कहा जाता है। मोक्ष की इच्छा प्राप्त करने वाला मुमुक्ष। युद्ध की इच्छा रखने वाला युक्षु युक्षु। क्लियर हो गया। आगे महिला से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको इसमें हमने समाहित किया है, आप देख सकते हैं।
क्या है? जो स्त्री हाल ही में, जो स्त्री हाल ही आ, हाल में ही शिशु को जन्म दिया है उसे क्या कहा जाता है? प्रसूता कहा जाता है। अविवाहित महिला को क्या कहा जाता है? अनूढ़ा कहा जाता है। दूसरे का, दूसरे की विवाहित स्त्री को अन्योढ़ा कहा जाता है। विवाहित स्त्री से उत्पन्न संतान को क्या कहा जाता है? औरस कहा जाता है। वह स्त्री जिसके पति ने अन्य स्त्री के साथ रात बिताकर आया हो, खंडिता। जो स्त्री के जो अब इसको साथ में याद रखते हैं इतने को आ, कैसे है? जो स्त्री के वंशीभूत हो स्त्रायण उसे कहा जाता है। एक शब्द वाक्यांशों के लिए एक शब्द है। वह स्त्री जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली है, अन्यूढ़ा कहा जाता है उसे। वह स्त्री जिसके पति ने त्याग दिया हो उसे परि परित्यक्ता कहते हैं। पति के स्नेह पति के स्नेह से वंचित स्त्री दुर्भागा कहा जाता है। वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ ना हो विपत्निक कहा जाता है। ठीक है दोस्त, बारह से सोलह साल की कन्या को क्या कहा जाता है और जो है सोलह साल की महिला को क्या कहा जाता है? बारह से सोलह साल की कन्या को किशोरी कहा जाता है। सोलह साल की, की महिला को क्या कहा जाता है? षोडशी कहा जाता है। ठीक है दोस्त, ये हो गया। अब रिश्ता से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं आप इन्हें देखेंगे। रिश्ता से संबंधित पति या पत्नी का पति या पत्नी का पिता क्या कहलाता है, क्या कहा जाता है? ससुर कहा जाता है। पति या पत्नी की माता ससुर या सास कहा जाता है। पति या पत्नी का भाई ससुर या साला कहा जाता है। पति या पत्नी की बहन क्या है? सियाली कहा जाता है। आप इसको जो है याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इतना रिश्तों से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विविध है, इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन्हें यहाँ समाहित किया गया है, संकलित किया गया है, देख सकते हैं आप। ए, एक ही समय में रहने वाला, एक ही समय में रहने वाला समसामयिक, ठीक, हमेशा रहने वाला शाश्वत, उसी समय में रहने वाला समकालीन। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं। जिसका जन्म उच्च कुल में हुआ हो उसे क्या हो, कुलीन कहा जाता है या अभिजात कहा जाता है। जिसका जन्म छोटी जात या कुल में हुआ, छोटी जात या कहें कुल में हुआ है उसे अनत्यज कहते हैं। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ है उसे कानीन कहा जाता है। जो आभूषण सिर सिर पर धारण किया जाए, जो आभूषण सिर पर धारण किया जाए शीर्षस्थ कहते हैं। शीघ्र प्रसन्न होने वाला आशुतोष कहा जाता है उसके लिए।
अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। और जिसे बुलाया गया हो उसे आहूत कहते हैं, जिसे ना बुलाया गया हो उसे अनाहूत कहते हैं। ये विलोम भी एक दूसरे के हैं। रा, रास्ते में खाने के लिए भोजन पथे कहा जाता है। मरने की संपत्ति के बाद मालिक कौन होता है उसका उत्तराधिकार उत्तराधिकारी या वारिस होता है। उत्तराधिकार से प्राप्त संपत्ति को क्या कहा जाता है? रिक्त। विष्णु का उपासक वैष्णव कहा जाता है। शिव का उपासक शैव। तिलक के लिए जिस अन्न का प्रयोग होता है उसे अक्षत कहा जाता है। क्लियर हो गया। जिस पर हमला किया गया हो और जिसे, देखिए दोनों एक साथ में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। जिस पर हमला किया गया हो आक्रांत कहा जाता है, जिसने हमला किया हो उसे आक्रांता कहा जाता है। क्लियर हो गया। दोनों को आप लोग साथ में याद रखेंगे, साथ में दोनों को देखेंगे तो आपको जो है तैयार हो जाएगा, गलतियां नहीं होगा। मेन चीज क्या लिखने का मतलब यही है, दोनों को साथ में जो है आपको गलती ना हो। बुक में, बाकी तो बुकों में ही, बुकों से ही लिखा गया है, बुक में मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। जो जो ढका हुआ ना हो उसे क्या कहते हैं? अना, अनावृत कहते हैं। जो दोहराया ना गया हो उसे अनावर्त कहते हैं। जिसकी आगे मगर मगर जैसी हो मकराक्ष कहा जाता है। जिस स्त्री की आंखें मीन या मछली की जैसी हो उसे क्या कहा जाता है? मीनाक्षी कहा जाता है। ठीक दोस्त, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। इंद्र को जीतने वाला इंद्रजीत, अब इनको साथ में याद रखें। इंद्र को जीतने वाले को क्या कहा जाता है? इंद्रजीत। इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय। देखिए दोनों को साथ में आप जरूर याद रखिएगा। किए गए उपकार को मानने वाला कृतज्ञ कहा जाता है। किए गए उपकार को ना मानने वाला को क्या कहा जाता है? कृतघ्न कहा जाता है। कई बार जो है आपके एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलता है। आप ऐसे ऐसे ही नोट डाउन इसको आप कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नाटक का पर्दा, नाटक का पर्दा यवनिका कहा जाता है। नाटक का पर्दा गिरना पटाक्षेप कहा जाता है। रंगमंच में में पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य कहा जाता है। आप नाटक से संबंधित है, आप इनको जो है साथ में याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन के चारों आश्रम देख रहे हैं। जी, जीवन के चारों आश्रम को हम लोग देख रहे हैं, इनको जो है आप लोग साथ में याद रखते हैं। देखिए पहला क्या है? ब्रह्मचर्य कितने कितने वर्ष में होता है? जीरो से पच्चीस वर्ष के काल को क्या ब्रह्म ब्रह्मचर्य। गृहस्थ जीवन क्या होता है? पच्चीस से पचास वर्ष का। वामनस्थ पचास से पचहत्तर वर्ष और संन्यास का वर्ष क्या होता है? पचहत्तर से जो होता है सौ वर्ष। ठीक, ये आप याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाथ की उंगलियों के नाम जैसे है कनिष्का। अब देखिए जो है हाथ की उंगलियों के नाम से आप याद रख सकते हैं।
कनिष्का कानी सामान्य भाषा में कहा जाता है। अनामिका जिसमें अंगूठी पहनाई जाती है, आप जानते हैं अनामिका उसे कहा जाता है, जिसमें उंगलियां, जिसमें शादी के लिए रिंग पहनाया जाता है उसे अनामिका कहते हैं। मध्यमा, मध्यमा को आप लोग जानते हैं, सबसे बड़ी वाली। प्रथमा या तर्जनी आप जानते हैं। अंगूठा या अंगुष्ठ। क्लियर हो गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये सब हमने देख लिया है। अब और देखते हैं, जैसे कि यहाँ लिखा गया है पूरा, आप इस तरीके से इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट डाउन कर लीजिएगा। जिसका दमन किया गया हो दमित कहते हैं, जिस पर उपकार किया गया हो उपकृत, अतिथि सत्कार की, की भावना आतिथ्य, जिस, जिसका उत्तर ना दिया जा गया हो अनुत्तरित, और तुरंत उत्पन्न होने वाला सूझबूझ, ये क्या होता है? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में क्या बताएंगे? परिउत्पन्न मति, ठीक है जो दोस्त। और जवाब, सवाल जवाब, बहस हुज्जत या दिए गए उत्तर पर उत्तर क्या कहा जाता है? प्रत्युत्तर। इंपॉर्टेंट है, आप इसे लिख लीजिएगा। मदिरा पीने का प्याला चषक कहा जाता है, और जो स्त्री के वंशीभूत हो स्त्रैण कहा जाता है। मरणासन अवस्था मुमुक्षु, जिसे अपनी जगह से अलग किया गया हो विस्थापित। ये सब आप याद रख लीजिएगा इस तरीके से। तैरकर पार करने, पा, तैर, तैरने या पार होने के इच्छुक तितीक्षु कहा जाता है। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी अंत्यवासी, जिस पर आक्रमण किया गया हो अक्रांत, उत्तराधिकार से परत रिक्त, जिसके मापताल हो सके परमेय कहते हैं। जो कठिनाई के सामने योग्य हो दुर्बोध कहा जाता है। जो पृथ्वी से संबंधित हो पार्थिविक, बहुत बार पूछा गया है। जो स्मरण करने योग्य हो स्मरणीय, जो इंद्रियों के इंद्रियों के ज्ञान के परे हो अतीन्द्रिय, जो मुश्किल से प्राप्त हो दुष्प्राय। आप इसको इस तरीके से जो है नोट डाउन कर लीजिएगा, आपको ये तैयार हो जाएगा। जिसे जीता ना जा सके उसे अजेय कहा जाता है। जिसकी जन्म जो है छोटी जात में हुआ हो अंत्यज कहते जा, कहा जाता है। आप इन्हें इस तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। जिसका संबंध पृथ्वी से वो पार्थिव कहा जाता है, कि हम लोग पढ़ चुके हैं, ये बहुत बार पूछा गया है, आप इसको याद, याद रखिएगा। जिसके पास कुछ ना हो अकिंचन कहा जाता है, जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहा जाता है। ठीक, ये हो गया। पृथ्वी के तीनों ओर पानी वाला स्थल क्या आप जो ढका हुआ उसे प्रायद्वीप कहा जाता है, जिसे भारत, भारत एक प्रायद्वीप, भारत को प्रायद्वीपी कहा जाता है, प्रायद्वीपी भारत। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। आ, जिसकी आशा ना की गई हो सो अप्रत्याशित कहते हैं। जो वाणी व्यक्त ना किया जा सके उसे अनिवर्चनीय कहते हैं। ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, इस तरीके से आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक दोस्त, पर्वत से, पर्वत की तलहटी पत्त क्या कहा जाता है? किसी की सहायता करने वाला सहायक, भला चाहने वाला हितैषी, पीछे चलने वाला अनुयामी, ये सब आप इस तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा दोस्त। साथ पढ़ने वाले को क्या कहा जाता है? सहपाठी कहा जाता है। इनको आप लोग साथ में याद रख लीजिएगा। देखिए, ये दोनों को साथ में आप याद आप रख लीजिएगा। बिना घर का अनिकेत, बिना घर का अनिकेत कहा जाता है, जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहा जाता है। क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है दोस्त, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आप इस तरीके से इन्हें जो है नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसके पार जिसके, जिसे पार करना कठिन हो दुर्गम कहा जाता है। शीघ्र प्रसन्न होने वाला आशुतोष कहा जाता है। जिसके पास दूसरा ना हो अप्रत्यम कहा जाता है। जहां पहुंचना, पहुंचा ना जा सके अगम कहा जाता है। दोपहर के समय सालू आराम कर रही है तो मध्य, मध्यवाह कहा जाता है। आप इस तरीके से देख लीजिए। जो सदा दूसरों पर संदेह करता है शंकालु कहा जाता है। किसी विषय की पूरी छानबीन करना विवेचन कहलाता है। जिसका अनुभव इंद्रियों का को ना हो अगोचर कहा जाता है। इस तरीके से आप इन्हें याद रख लीजिएगा। कान में कही जाने वाली बात को क्या कहा जाता है? कानाफूसी कहा जाता है। इस तरीके से आप इन सबको जो है दोस्त याद कर लीजिएगा। इसी तरीके से आप जो है याद कर लीजिएगा। नोट डाउन करेंगे तो आपको जो है तैयार हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसे देखते हैं। इसके बाद देखते हैं, हाँ देखिए इंपॉर्टेंट है, इंद्रियों को बस या जीतने वाला जितेंद्रिय कहा जाता है। जो जीतने योग्य हो उसे जेय कहा जाता है। इंद्र को जीतने वाला को इंद्रजीत कहा जाता है। इनको जो है आप लोग साथ में याद रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आप इसी तरीके से इसे देखते रहिएगा। हल्की नींद को क्या कहा जाता, कहा जाता है? तंद्रा कहा जाता है। ठीक दोस्त, इसको देख लीजिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसको आप इस तरीके से जो है नोट डाउन कर लीजिएगा। ये पति से रिश्ते वाले संबंधित थे, हम लोगों ने देखा। आप देख रहे पति के स्नेह से वंचित स्त्री को दुर्भागा कहा जाता है। जिसने, जिसमें खराब आदतें हो दुष्सनी कहा जाता है। इस तरीके से आप ये जो है नोट डाउन कर लीजिए इन सबको। ठीक है दोस्त, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अपने स्थान पर अटल रहने वाला को क्या कहा जाता है? धूर्त कहा जाता है। धूर्त हो तुम, बड़े अटल हो, इधर उधर नहीं जा रहे हो। ध्यान करने योग या लक्ष्य ध्येय कहा जाता है। ध्यान करने वाला ध्याया ध्यायी, क्या जो नया नया आया हो नवाग नवागंतुक कहा जाता है। जिसका हृदय हाल जिसका उदय हाल में हुआ हुआ है उसे क्या कहा जाता है? नवोदित कहा जाता है। जिस स्त्री का विवाह अभी हुआ नवोढ़ा कहा जाता है। ये सब आप देख रहे हैं इस तरीके से। जिसे कोई इच्छा ना हो निष्प्रह निष्प्रह कहा जाता है। आप इस तरीके से देख रहे हैं। जिससे किसी प्रकार की की हानि ना हो निरापद कहा जाता है। जिसके अवय ना हो निरावय कहा जाता है। बिना भोजन के आहार निराहार, या जो यह मानता है कि संसार में कुछ भी अच्छा होने की आशा नहीं, उसे निराशवादी कहा जाता है। ठीक है दोस्त, इस तरीके से आप इन्हें याद रखिएगा। सब जैसे बोलने में एक जैसे हैं, आप जो है इनको जो है स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा, इसी इसी तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्त, आइए इसके बाद ये सब जो है आप इस तरीके से याद रख लीजिएगा। चलिए यहाँ देखते हैं, बार बार कही जाने वाली बात को क्या कहा जाता है? पुनरुक्त होता है। पहले किया गया कथन पूर्वोक्त होता है। दोपहर के पहले का समय पूर्वाह्न होता है। बहुत विषयों का जानकार बहुज्ञ होता है। इस तरीके से आप जो है याद कर सकते हैं इसे। ठीक है दोस्त, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आगे जिसके आगे मगर जैसी हो तो हम लोग पढ़ चुके हैं, मकराक्ष हो गया। इस तरीके से आप इन्हें जो है आप देखेंगे और नोट डाउन करेंगे तो आपको जो है तैयार हो जाएगा। भाषण देने में चतुर वाग्मी कहा जाता है। जो भाषण देने में चतुर होता है उसके लिए एक शब्द क्या होता है? वाग्मी होता है। आप जो है याद रख लीजिएगा और इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसी तरीके। अब रिश्ता से संबंधित हम लोगों ने देख लिया है। ठीक है दोस्त, सोलह वर्ष की अवस्था वाली स्त्री के खोडसी कहा जाता है, सब हम लोगों ने देख लिया है। जिसका चरित्र अच्छा हो सच्चरित्र कहा जाता है, ये भी देख लिए हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। पसीने से उत्पन्न जीव श्वेतज कहा जाता है। ठीक है दोस्त, ये हो गया। और इस तरीके से जहां लोगों का मिलन हो उसे क्या कहा जाता है? उसे सम्मेलन कहा जाता है। आग से देखिए, आग से संबंधित इंपॉर्टेंट है, आग से संबंधित। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहा जाता है? दावानल कहा जाता है। समुद्र में लगने वाली आग को क्या कहा? बड़वानल कहा जाता है। और पेट में लगने वाली आग को क्या कहा जा, कहा जाता है? जठरांगी कहा जाता है। कैसे याद रखते हैं? जंगल में जाते हैं, जब जंगल में आग लगती है तो दौड़ते दौड़ते जाते हैं, तो धावा धावक के इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। जंगल मतलब जब आग लगती है दौड़ के धावक जाते हैं तो दावानल हो गया। समुद्र में आग लगने वाली, समुद्र जानते हैं बहुत बड़ा होता है, बहुत विशाल होता है, तो समुद्र में आग लगने वाली को इसलिए कहा जाता है बड़वानल। पेट की अग्नि, पेट में, में अग्नि के मतलब जठर, जठर क्या कहा जाता है? पेट को कहा जाता है। तो पेट में की अग्नि को क्या कहा जाता है? जठरांगी कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस तरीके से इसे याद कर सकते हैं।
ये सब देख लिया। आशा से पर जो है प्रति देखते हैं, आशा के प्रति जो है इसको देखते हैं, इन्हें देखते हैं हम लोग। आशा जिसकी आशा ना की गई हो उसे अप्रत्याशित कहते हैं। आशा से अधिक आशातीत, जो पहले कभी ना हुआ हो अभूतपूर्व, जो बॉडी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके अनवचनीय, जिसका जिसका अनुभव इंद्रियों से ना हो अगोचर कहा जाता है। ठीक है दोस्त, इस तरीके से आप इन्हें देख लीजिए और नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले, ले, लेते रहिएगा आप लोग। इसी तरीके से आप देखते रहिएगा, धीरे धीरे आपको जो है तैयार हो जाएगा। ठीक है दोस्त, ये सब हो गया। जिस स्त्री का पुत्र पति ना हो अबीरा कहा जाता है। ये सब आप परे से देख लीजिए, ये परो से संबंधित है, परे से। वर्ण से परे जिसका वर्णन ना किया गया वर्णना वर्णनातीत, इंद्रियों जो इंद्रियों की पहुंच से बाहर हो इंद्रियातीत, इंद्रियों को इंद्रियों की पहुंच से बाहर हो, जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो इंद्रियातीत। ठीक है दोस्त, किसी ग्रंथ में अन्य व्यक्ति द्वारा जोड़ा गया भाग क्या है, क्षेपक कहलाता है। इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। और जो है थोड़ा जानने वाला अल्पज्ञ कहा जाता है। कार्य को नए ढंग से की पद्धति को क्या कहा, कहा जाता है, नवीनीकरण कहा जाता है। आप इसको जो है इस तरीके से आप देख लीजिए, इसको भी आप इसी तरीके से नोट डाउन कर लीजिए। और शीघ्र प्रसन्न होने वाला व्यक्ति को क्या, क्या कहा जाता है, आशुतोष कहा जाता है। जिसका समान दूसरे दूसरा ना हो, जिसके समान दूसरा ना हो अप्रत्यम कहा जाता है, अप्रीतम कहा जाता है। चलिए आगे, समय वाला देख चुके हैं हम लोग, समय वाला पढ़ चुके हैं, इसको आप देख लीजिएगा। इसको भी आप इसी तरीके से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है दोस्त, ये हो गया। जहां सेना रहती है सैन्यवास कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है। जहां सेना रहती है उसे क्या कहा जाता है, सैन्यवास कहा जाता है। ठीक है दोस्त, ये हो गया। आप इसी तरीके से इसको नोट डाउन कर लीजिए। ठीक, ये भी आप इसी तरीके से आप इसको देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। रंगमंच के परिचय वाला ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, नेपथ्य है। हाथी, देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इतना इतना इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें जो है देखिएगा, देखते हैं मिलकर के। देखिए हाथी की पीठ पीठ पर रखा जाने वाला रखा जाने वाले रखा जाने वाला हौदा, उसे क्या कहा जाता है, हौदा कहा जाता है। जिसे परमाणु द्वारा सिद्ध ना किया किया जा सके उसे अप्रमेय कहा जाता है। हाथी हाँकने का छोटा भाला अंकुश कहा जाता है उसे। हाथी का बच्चा पूछन पूछा गया है, कलब कहा जाता है। हाथी को हाँकने वाला महावत कहा जाता है। भैंस का बच्चा क्या कहता कहता कहलाता है, कटाह कहलाता है। इंपॉर्टेंट है, आप जो है और उपनि उपनिवेश से संबंध हो जिसका तो उसे औपनिवेशक कहते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे इसको आप इसी तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा दोस्त। कठिनाइयों से संबंधित जो है पूछा जाता है, देखिए, कठिनाइयों से संबंधित है जो ये है। जो कठिनाइयों से समझने योग्य हो उसे दुर्बोध कहा जाता है, जो पहले था अब नहीं उसे भूतपूर्व कहा जाता है, जो कठिनाइयों से मिलता हो उसे दुर्लभ कहा जाता है, जिसे कठिनाइयों से जाना जा सके उसे दुर्गेय कहा जाता है। आप देखिए, साथ में इसको लिखेंगे तभी याद रहेगा। वह मार्ग जो चलने में कठिनाई पैदा करता है उसे दुर्गम मदिरा पीने वाला प्याला को चषक कहते हैं। ठीक, ये सब आप देख रहे हैं। मरणासन अवस्था अवस्था वाला मुमूर्ष आप इसको देख रहे हैं इसी तरीके से। आप इसको इस तरीके से बरसात से हम लोग देख चुके हैं, महिला से संबंधित ये भी देख चुके हैं, अन्य उधर ये सब देख चुके हैं, ये सब हम लोग इस तरीके से देख चुके हैं। तो दोस्त इसमें रहा कि आप इस तरीके से नोट डाउन करेंगे और इसको नोट्स बनाएंगे, एक दिन में तैयार नहीं होता है दोस्त, धीरे धीरे पढ़ेंगे। आप टारगेट बना लीजिए कि एक दिन हमें सौ कवर करना है, सौ आज हम याद रखेंगे, सौ के बाद याद रखेंगे, इसके बाद हम डेढ़ सौ बढ़ाएंगे, डेढ़ सौ याद करेंगे। इस तरीके से आप छोटे छोटे खंडों में इसको जो है आप याद रख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सब, ठीक है दोस्त। तो I hope, उम्मीद करते हैं आपको ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को नया मिला होगा जो अभी आप तक अभी तक आपने नहीं सीखा होगा। ठीक है दोस्त, इस तरीके से आप इसको नोट्स बनाते रहिएगा तो आपका जो है तैयार हो जाएगा। आप घबराइएगा नहीं, धीरे धीरे आपका तैयार हो जाएगा। ठीक है दोस्त, तो मिलते हैं कल एक और बेहतर क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, अपने माता पिता का ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत, वंदे।